हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग हिंदी का प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। पूरे 50 प्रश्नों को हम लोग इस प्रैक्टिस सेट में सॉल्व करेंगे और ये प्रैक्टिस सेट का एक सौ नौवां वीडियो है। अगर आप लोग पिछली प्रैक्टिस सेट के वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्ले लिस्ट में आपको बीएड एंट्रेंस एग्जाम का प्रीवियस ईयर पेपर्स भी मिल जाएगा 2012 से लेके 2020 तक का। ठीक है, अगर आप लोगों को इन पेपर्स की पीडीएफ चाहिए तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का जो नाम है वो है education with sahil. इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं टेलीग्राम चैनल की जो है लिंक दे दिया हूं, तो आप लोग लिंक के माध्यम से भी ज्वाइन हो सकते हैं और वहां से आप लोग हर एक पेपर्स की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके मन में बीएड से रिलेटेड कुछ डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी कर सकते हैं। उसमें अगर आपको सही से रिप्लाई नहीं मिल रहा है तो आप लोग whatsapp नंबर पर भी हमारे इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। whatsapp नंबर है हमारा seven nine zero five six three two five double three. इस whatsapp नंबर पे आप लोग बीएड से रिलेटेड इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो फटाफट पेन कॉपी लेके रेडी हो जाइए। जिन क्वेश्चंस में इंपॉर्टेंट लिख दूँ तो उन क्वेश्चंस को आप लोग अपने नोट्स में जरूर लिख लीजिएगा। पहला क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, अतीत के चलचित्र किसकी महत्वपूर्ण गद्य रचना है? फटाफट बताइए किसकी जो है महत्वपूर्ण गद्य रचना है, उनका नाम बताने का प्रयास करें। अतीत के चलचित्र किसकी महत्वपूर्ण गद्य रचना है? तो ये है महादेवी वर्मा की। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अतीत के चलचित्र जो है ये किसकी रचना है? महादेवी वर्मा की। अगला प्रश्न, हिंदी की बहुचर्चित आत्मकथा जूठन का लेखक कौन है? जूठन का लेखक आपको बताना है। तो जूठन के जो लेखक हैं वो हैं ओम प्रकाश वाल्मीकि। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूंगा, अगर आपको 2021 में यूपी से बीएड करना है या बिहार से बीएड करना है, किसी भी स्टेट से बीएड एंट्रेंस एग्जाम का एग्ज़ाम देना है तो आप लोग इस चैनल से जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आपको समय समय से मिलता रहे। और जो भी यूपी बीएड से एग्ज़ाम डेट से रिलेटेड कोई भी अपडेट आएगी तो आपको वो अपडेट सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, कौन सा शब्द जो है गुण संधि का उदाहरण है? फटाफट बताइए, कविंद्र या देवेंद्र या इत्यादि या वनौषधि, कौन सा जो है गुण संधि का उदाहरण है ये आपको बताना है। तो इसमें देखिए देवेंद्र जो है, देवेंद्र शब्द जो है गुण संधि का उदाहरण है। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, एक पंक्ति दी गई है तो इसके रचनाकार आपको बताना है। तुम्हारी यह दंतुरित मुस्कान मृतक में भी डाल देगी जान, उक्त काव्य पंक्तियों का रचनाकार कौन है? इस पंक्ति के रचनाकार कौन है ये आपको बताना है। तो इस पंक्ति के जो रचनाकार हैं वो हैं नागार्जुन। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, अगला प्रश्न जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, कैदी और कोकिला शीर्षक कविता के कवि का नाम क्या है?
तो इसके जो कवि का नाम है वो है माखनलाल चतुर्वेदी। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं 56 वाला, इसमें आप लोग इंपॉर्टेंट जरूर से जरूर लिख लीजिएगा। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? फटाफट बताइए श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? तो श्रृंगार रस का जो स्थायी भाव है वो है रति। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे अलंकार से है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं एक दोहा दिया गया है, सोहत ओढ़े पीत पटु श्याम सलोने गात, मनो नीलमानी शैल पर आतपु परियो प्रभात। उक्त दोहे में किस अलंकार का प्रयोग हुआ है? फटाफट बताइए किस अलंकार का प्रयोग हुआ है? तो इसमें जो है प्रयोग हुआ है उत्प्रेक्षा अलंकार का प्रयोग हुआ है। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, सोरठा छंद के पहले और तीसरे चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? कितनी मात्राएं होती हैं पहले और तीसरे चरण में सोरठा छंद के? तो ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 58 वाला। ओके, अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, एक पंक्ति दी गई है, ठीक है। पत्तों में लदी डाल, कहीं हरी कहीं लाल, कहीं पड़ी है उर में मंदगंध पुष्पमाल। उक्त पंक्तियों में कवि ने किसके सौंदर्य का चित्रण किया है? तो इसमें जो है चित्रण किया गया है प्रकृति के सौंदर्य का चित्रण किया गया है। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, एक पंक्ति दी गई है, ठीक है, यह किसने गाया था ये आपको बताना है। ओके, यहाँ पे देख सकते हैं, तू सहज शांति का दूत मनुज के सहज प्रेम का अधिकारी, द्रग में उड़ेल कर सहजशील, देखती तुझे दुनिया सारी, रामधारी दिनकर की उक्त पंक्तियों में किसका गौरवगान किया गया है ये आपको बताना है। यानी कि जो पंक्ति है रामधारी सिंह दिनकर जी की है, इसमें जो है पंक्तियों में जो है किसका गौरवगान किया गया है ये आपको बताना है। तो इसमें जो गौरवगान किया गया है वो किया गया है जवाहरलाल नेहरू जी का। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, मंत्र शीर्षक कहानी के लेखक का नाम क्या है? मंत्र जो है शीर्षक कहानी के लेखक का नाम है क्या है? तो उनका नाम है प्रेमचंद। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। अगला प्रश्न, जिस वाक्य में एक उद्देश्य और एक विधेय होता है वह है कौन सा वाक्य है ये आपको बताना है, जिसमें एक उद्देश्य एक विधेय होता है तो वो है सरल वाक्य। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? चार वाक्य दिए गए हैं, तीन अशुद्ध हैं, एक शुद्ध है, तो शुद्ध वाला आपको छांटना है। वह आपकी श्रद्धा करता है, वह आप पर श्रद्धा रखता है, वह आपसे श्रद्धा करता है, वह आप में श्रद्धा करता है। तो कौन सा वाक्य शुद्ध है ये आपको बताना है।
देखिए करता है तो नहीं होगा, वह आप पर श्रद्धा रखता है, करता नहीं है, रखता है। ओके, तो ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अधगल अधजल गगरी छलकत जाए, इस कहावत का अर्थ है। तो इस कहावत का अर्थ बच्चों वाला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं लगाया गया है। तो इस कहावत का जो अर्थ है वो क्या है कि अल्प ज्ञान पर इतराना, यानी कि किसी को जो है थोड़ा सा ज्ञान हो जाए तो किसी भी समाज में बैठ जाए तो मतलब अपना फेंकना स्टार्ट हो जाए, तो यही इसका उदाहरण होता है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, मनोयोग शब्द किस संधि से बना है? मनोयोग किस शब्द किस संधि से बना है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। तो मनोयोग शब्द जो है किस संधि से बना है? ये बना है विसर्ग संधि से। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म विपरीतार्थक है? फटाफट उस युग्म को छाटिए। तो वो है ऑप्शन ए वाला ही है, अज्ञ का प्रज्ञ। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। यहाँ पे देख सकते हैं विलोम शब्द आपको बताना है, विमुख का विलोम शब्द क्या होगा? तो विमुख का जो विलोम शब्द होगा वो होगा अनुमुख। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, अर्थ की दृष्टि से वाक्य के कितने भेद किए जा सकते हैं? फटाफट बताइए, अर्थ की दृष्टि से जो है वाक्य के कितने भेद किए जा सकते हैं? तो अर्थ की दृष्टि से जो है वाक्य के कितने भेद किए जा सकते हैं? आठ भेद। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये वाला जो प्रश्न है इंपॉर्टेंट है, चंद्रमौली शब्द किस समास से बना है? चंद्रमौली शब्द जो है किस समास से बना है ये आपको बताना है। तो ये बना है बहुव्रीहि समास से। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, द्वंद्व समास होता है, ये तो आप लोग आसानी से कर लेंगे और आप लोग तो 50 में से 20 प्लस तो स्कोर करते ही होंगे, ठीक है। अगर आप लोग थोड़ी भी हिंदी लैंग्वेज पढ़े होंगे तो 20 प्लस तो आसानी से आपका हर प्रैक्टिस सेट में जाता होगा। अगर आपका 20 प्लस जाता है स्कोर तो कमेंट बॉक्स में यस करके बताइए अभी के अभी वीडियो को पॉज करके। 20 जा रहा है तो अभी बहुत है, ठीक है, 20 जा रहा है तो अभी बहुत है, एग्ज़ाम इससे इजी होता है, ठीक है, टेंशन मत लीजिए, अभी समय भी बहुत आपके पास है। कंटिन्यू आपको स्टडी करना है, बीच में आपको गैप नहीं लेना है, नहीं आप लोग जितना पढ़े हैं वो सारा का सारा आपके माइंड से क्या हो जाएगा, गायब हो जाएगा। तो डेली आपको स्टडी करना है। तो द्वंद्व समास वो होता है जिसके सभी पद क्या होते हैं, प्रधान हो। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। और अगर आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगा करे तो प्लीज़ यार एक वीडियो को जरूर लाइक कर दिया करें। कौन सा शब्द तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है? गगनचुंबी, बलहीन, खान पान, पद दलित। तो कौन सा शब्द वो है जो तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है?
तो देखिए खान पान जो है आपका तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है। बाकी पददलित, गगनचुंबी, बलहीन ये सब क्या हैं, तत्पुरुष समास के उदाहरण हैं। आपका जो है खान पान तत्पुरुष समास का उदाहरण नहीं है। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, तद्भव शब्द आपका कौन सा है, इसमें से छांटना है। अमरूद है कि आमदनी है कि ऑफिस है कि अनमोल है, तो तद्भव शब्द आपको छांटना है इसमें से। तो देखिए अमरूद तो है नहीं है, ना कि आमदनी, ना कि ऑफिस, ये है आपका अनमोल तद्भव शब्द। तो ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आगत शब्द किसमें नहीं है ये आपको बताना है। तो बहन में आगत शब्द नहीं है। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। पर्यायवाची शब्दों का कौन सा युग्म सही नहीं है? अनिल का समीर, खग का विहग, अनाथ का सनाथ, तन का काया, किसका युग्म जो है सही नहीं है ये आपको बताना है। तो ऑप्शन सी में जो आपको दिख रहा है अनाथ का शनाथ, ये युग्म जो है आपका सही नहीं है। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ओके, अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अश्व का पर्यायवाची शब्द नहीं है? तो अश्व का जो पर्यायवाची शब्द पहले हम जान लेते हैं कि है कौन कौन सा है। है आपका जो है आपका अश्व का पर्यायवाची है, वजी भी है, तुरंग भी है। आपका जो अश्व का पर्यायवाची नहीं अच्छी। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। निम्नलिखित में से विलोम शब्दों का कौन सा युग्म सही नहीं है? तो इसमें आरंभ का प्रारंभ जो है आपका विलोम शब्द नहीं है। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, यानी कि दोनों एक ही हैं। ठीक है, बाकी आपका कठोर कोमल, मुख्य का गौण, अधिक का अल्प, इनका जो है युग्म सही है। ओके, अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, शुद्ध सोना अलग है और गिन्नी का सोना अलग है। गिन्नी की सोने में थोड़ा सा तांबा मिलाया हुआ है, इसलिए वह ज़्यादा चमकता है और शुद्ध सोने से मजबूत भी होता है। औरतें अक्सर इसी सोने के गहने बनवा लेती हैं। उक्त पंक्तियों के आधार पर बताएं कि सोने में चमक और मजबूती कब बढ़ जाती है। फटाफट बताइए। जो गर्ल्स होंगी वो तो शायद कर ही लेंगे, कर ही लेंगे ये वाला प्रश्न। तो सोने में चमक और मजबूती कब आ जाती है या बढ़ जाती है? उसमें जो है थोड़ा तांबा मिलाने पर। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगर सोने में थोड़ा तांबा मिला दिया जाता है तो उसकी चमक बढ़ जाती है और मजबूती जो है उसकी बढ़ जाती है। ठीक है, और इसमें अलग से आपको एक्स्ट्रा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे ये दिया हुआ है कि थोड़ा सा तांबा मिलाया हुआ है कि इसलिए वह ज़्यादा चमकता है, शुद्ध सोने मजबूत भी हो जाता है। ठीक है, तांबा। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, विद्यालय में अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र किसे संबोधित कर लिखा जाता है? एप्लीकेशन तो आप लोग लिखे ही होंगे छुट्टी के लिए।
तो किसे संबोधित कर लिखा जाता है? तो ये लिखा जाता है प्रधानाध्यापक के लिए। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, विद्युत आपूर्ति में बार बार आने वाली बाधा को दूर करने के लिए किस प्रकार का पत्र लिखा जाएगा? तो इसमें जो है शिकायती पत्र लिखा जाएगा। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इनमें से निबंधकार के रूप में कौन चर्चित रहा? निबंधकार के रूप में कौन चर्चित रहे हैं ये आपको बताना है। तो विद्या निवास मिश्र जो हैं निबंधकार के रूप में चर्चित रहे हैं। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, कल्पलता किसके निबंधों का संग्रह है? कल्पलता किसके निबंधों का संग्रह है? तो ये है हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंधों का संग्रह है कल्पकत्ता। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, कल्पलता। ठीक है, अगला प्रश्न है यहाँ पे देख सकते हैं, तुम जो अपने हाथों में विधि से ज़्यादा ताकत रखते हो, मेहनत से रहते हो, खेतों में जाकर खेती करते हो, मेड़ों को ऊंचा करते हो, मेघों का पानी भरते हो, फसलों की उम्दा नस्लें हर साल नई पैदा करते हो, उक्त पंक्तियों में के माध्यम से कवि किसे संबोधित कर रहा है? फटाफट बताइए कवि किसे संबोधित कर रहा है? तो वकील को तो इसमें जो है संबोधित करेंगे नहीं, ना कि मजदूर को, ना ही जवान को, ये है किसान को संबोधित कर रहे हैं। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अतिगंध में उपसर्ग है, अतिगंध में जो है उपसर्ग कौन सा है? तो अतिगंध में जो आपका उपसर्ग है, उपसर्ग पहले लेता है तो अति हो जाएगा। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, तद्भव किसे कहते हैं? सिंपल सा क्वेश्चन है। तो तद्भव किसे कहते हैं? तो तद्भव उसे कहते हैं जो संस्कृत से उत्पन्न हुए शब्द होते हैं। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, किस शब्द में आवा प्रत्यय नहीं है? दिखावा, चढ़ावा, लावा, भुलावा, किसमें आवा प्रत्यय नहीं है ये आपको बताना है। तो दिखावा में तो है भैया आवा प्रत्यय, चढ़ावा में भी है, भुलावा में भी है, लावा में आपका नहीं है। लावा में जो है केवल वा ही निकल रहा है, बाकी तीनों में है आपका आवा प्रत्यय, लावा में नहीं है। ओके, अगला प्रश्न, का वर्ग की ध्वनियों का उच्चारण स्थान क्या है? तो देखिए का वर्ग की ध्वनियों का जो उच्चारण स्थान है वो है कंठ। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म विपरीतार्थक नहीं है? तो आस्था का अनास्था तो है ही है, आय का व्यय भी है, आर्य का अनार्य भी है, अर्थ का अर्घ यहाँ पे दिया गया है, तो इसका जो है विपरीतार्थक नहीं है। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, किसी वस्तु, व्यक्ति और स्थान के नाम को क्या कहते हैं?
सिंपल सा क्वेश्चन है। एग्जाम में आपके 10 प्रश्न ऐसे आएंगे, बिल्कुल सिंपल आएंगे, आसानी से आप लोग देखते ही उसमें टिक कर देंगे, आपको ज़रा से भी सोचने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं किसी वस्तु, व्यक्ति या स्थान के नाम को क्या कहते हैं, तो उसके नाम को क्या कहते हैं, संज्ञा कहते हैं। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, एक गद्यांश दिया गया है, तो हम सबसे पहले इनके प्रश्नों को पढ़ते हैं। यहाँ पे प्रश्न ये है कि कौन सा व्यक्ति समाज का आदर्श सदस्य नहीं हो सकता है। अब अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, अपनी इच्छा से त्याग तथा साधुता धारण करने वाला व्यक्ति होता है, क्या होता है। ठीक है, प्रवृत्ति के साथ साथ मनुष्य के लिए निवृत्ति की शिक्षा भी जरूरी है, क्योंकि डॉट डॉट अधूरे वाक्य को पूरा कीजिए। ठीक है, ऐसा क्यों समझते हैं कि धर्म केवल और में बसता है, कहाँ पे बसता है, तो इसका जो है आंसर आपको बताना है। धर्म ज्ञान और विश्वास में नहीं, कर्म और आचरण में बसता है। इस पंक्ति में व्यक्ति की किस विशेषता का पता चलता है। काफ़ी दिनों बाद जो है गद्यांश वाला प्रश्न आया है। तो देखिए इसमें मैं आपको बता दे रहा हूँ कि कैसे आपको जो है इसका करना होता है। तो सबसे पहले गद्यांश देखिए, आपके एग्जाम में या तो 5 प्रश्न पूछेगा या तो 10 पूछेगा। अगर 5 पूछता है तो 3 आप लोग 100% कर लेंगे। बस आपको कैसे करना है ये आपको बताता हूँ। सबसे पहले गद्यांश में जो प्रश्न दिए रहते हैं आपको उसको अच्छे से माइंड में सेट कर लेना है। ठीक है, उसके बाद आपको गद्यांश को पढ़ना है, ऑटोमेटिक आपको उत्तर आपको उसी में से मिल जाएंगे। पहले आपको गद्यांश को नहीं पढ़ना है, सबसे पहले आपको प्रश्न को पढ़ना है, उसके बाद आपको गद्यांश को पढ़ना है। जैसे जैसे आपको उत्तर उसमें मिलता जाए वैसे वैसे आपको इसमें टिक लगाते हुए चलना है। ठीक है, तो यहाँ पे पहला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा है। प्रश्न ये पूछा गया कि कौन सा व्यक्ति समाज का आदर्श सदस्य नहीं हो सकता है। अब हम इसको देखते हैं कि कहाँ पे है। यहाँ पे ऑप्शन भी देख सकते हैं, साहसी, निर्भीक, डरपोक, बुद्धिमान। यहाँ पे स्टार्टिंग में देख सकते हैं कि तलवार के भय से साधुता धारण करने वाला व्यक्ति समाज का आदर्श सदस्य नहीं हो सकता है। यहाँ पे देख सकते हैं तलवार के भय से, किसके, तलवार तो ऑप्शन में है नहीं, तो भय से यानी कि डरपोक जो होता है वही जो है समाज का आदर्श सदस्य नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे डरपोक दिया गया है, तो यही इसका सही आंसर होगा। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, अपनी इच्छा से त्याग तथा साधुता धारण करने वाला व्यक्ति क्या होता है, ये आपको हो, बताना है। तो अभी हम स्टार्टिंग में पढ़े हैं क्या होता है, आदर्श होता है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, तो ऐसे आपको इसका उत्तर पता करना है। मैं आपको इसका उत्तर बताए दे रहा हूँ, फिर आप लोगों को अच्छे से और भी पढ़ना है, प्रैक्टिस करना है, तो आप लोग पीडीएफ में अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ओके, प्रवृत्ति के साथ साथ मनुष्य के लिए निवृत्ति की शिक्षा भी जरूरी है, क्योंकि क्योंकि जो है इसके संचय के साथ साथ त्याग की भावना भी उत्पन्न होती है। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, ऐसा क्यों समझते हैं कि धर्म केवल डॉट डॉट और डॉट डॉट में बसता है? किस में बसता है? तो ये बसता है मंदिर और मस्जिद में। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, धर्म ज्ञान और विश्वास में नहीं कर्म और आचरण में बसता है, इस पंक्ति में व्यक्ति की किस विशेषता का पता चलता है? तो इसमें जो है किसकी विशेषता का पता चलता है? कथनी और करनी में एकरूपता का। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, संस्कृत भाषा के पहले कौन सी भाषा थी? तो संस्कृत भाषा के पहले कौन सी भाषा थी? प्राकृत भाषा। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये गद्यांश का लास्ट प्रश्न है कि किस लोकभक्ति का अर्थ वैभव क्षणिक होता होगा है? किस लोकभक्ति का अर्थ वैभव क्षणिक होता है? चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न देखते हैं यहाँ पे, लखनऊ शब्द में प्रत्यय है। लखनऊ शब्द में प्रत्यय कौन सा है? तो लखनऊ शब्द में प्रत्यय आप लोग बताइए, सिंपल सा क्वेश्चन है। तो इसका जवाब आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आपके कमेंट को मैं लाइक कर दिया तो आपका जो आंसर है वो सही है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, इसी की वजह से मैं आप लोगों से पूछ रहा हूँ, ठीक है। अगला प्रश्न, अंगुली में आटा गीला करना मुहावरे का अर्थ है। तो देखिए, अंगुली में आटा गीला करना मुहावरे का जो अर्थ है कि व्यर्थ का काम करना। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम शब्द है? तो आम्र, आंख, आंसू, ईंट दिया गया है, तो इसमें तत्सम शब्द आपको छांटना है। तो आम्र जो है आपका तत्सम शब्द है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। दानवीर में कौन सा समास है ये आपको बताना है। तो दानवीर में जो समास है वो है तत्पुरुष समास। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न जो कि इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, चुनाव में नेता लोग पानी की तरह रुपया बहाते हैं, इस वाक्य में पानी का क्या अर्थ है? तो इस वाक्य में जो पानी का अर्थ है वो क्या है? व्यर्थ। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे हिंदी लैंग्वेज के टॉप 50 क्वेश्चंस। इसकी आंसर की भी आप लोग नीचे देख सकते हैं, ठीक है। पीडीएफ का आप लोग अच्छे से डाउनलोड कर लीजिएगा टेलीग्राम ग्रुप से, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप का जो नाम है वो है education with sahil, और डायरेक्ट ज्वाइन होना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी मैं लिंक दे दिया हूँ टेलीग्राम ग्रुप की, तो आप लोग लिंक के माध्यम से ज्वाइन हो सकते हैं। ऐसे ही आप लोग डेली अपनी तैयारी करते रहें, हर एक सब्जेक्ट की आपको प्रैक्टिस देना है, ठीक है, ताकि आपकी जो तैयारी है मजबूत हो सके।
तो अगर आपके मन में कुछ डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो पर, तब तक थैंक यू. इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको इस चैनल के माध्यम से जो भी यूपी बीएड के अपडेट आएगी वो अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से ही सबसे पहले देखने को मिलेगी। अगर बीएड से रिलेटेड कुछ डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। कमेंट बॉक्स में अब अगर आपको रिप्लाई नहीं मिला तो आप लोग इस whatsapp नंबर पर इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, 7905632533 पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है, ओनली फॉर मैसेज whatsapp पे। Thank you guys.